लोकसभा के लिए मतदान चल रहा है। चार चरण का मतदान हो भी चुका है। आपको मालूम है कि सात चरण में मतदान संपन्न होने के बाद परिणाम की घोषणा होगी। इसके बाद क्या होगा? क्या नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बीजेपी संपूर्ण बहुमत के साथ तीसरी बार फिर से मजबूत सरकार का गठन करेगी या देश एक बार फिर गठबंधन की दौड़ में लौट जाएगा? चौथे चरण के मतदान के बाद कांग्रेस ये क्यों कहने लगी है कि चुनाव नरेंद्र मोदी के हाथों से फिसल चुका है? स्वयं बीजेपी के नेताओं के सुर क्या सच में बदलने लगा है? क्या बीजेपी के नेता 400 पार वाले नारों से अब बचते हुए नजर आने लगे हैं? ईडी की सक्रियता में अचानक कमी क्यों आ गई? शुरू के दो चरण के मतदान तक ईडी बहुत सक्रिय हुआ करती थी। ऐसे और भी तमाम सवाल, ये सवाल मेरे नहीं हैं, बल्कि ये सवाल उन लोगों का है जिनको राजनीति के तमाम धुरंधर हाशिए पर ढकेल चुके हैं। जी हां, यह सवाल बिहार के सुदूर गांव में चाय नाश्ता के दुकान पर बैठे किसानों का है, दिन भर मेहनत करने के बाद शाम में फुर्सत से बैठे मजदूरों का है। यह सवाल उन लोगों का है जिनके राजनीतिक समझ को अमूमन गंभीरता से नहीं लिया जाता है। दूसरी ओर मेरा मानना है कि इन्हीं सवालों के दायरे में बिहार की राजनीति को समझना होगा। करवट बदलती बिहार की राजनीति की अंगड़ाइयों को समझना होगा, युवाओं के अरमान को समझना होगा। कहते हैं कि बिहार की राजनीति को न्यूज रूम की चकाचौंध में नहीं देखा जा सकता है, बल्कि गली मोहल्लों में, नुक्कड़ पर और पान की दुकान पर खड़े लोगों की बातचीत में इसको बेहतर तरीके से समझा जा सकता है। नमस्कार, मैं हूं Kaushlendra Jha और आप देख रहे हैं KKN Live। खबरों की खबर और लीक से हटकर खबर के सेगमेंट में आज हम बिहार की करवट बदलती राजनीति के मायने को समझने की कोशिश करेंगे। कहते हैं कि तिरहुत सहित बिहार के राजनीति का अपना एक अलग मिजाज है। किस जाति को कितने टिकट मिले और किस जाति का टिकट कट गया, बिहार की राजनीति में इसके बड़े मायने हैं। करीब एक दशक बाद बिहार के कोर वोट में सेंधमारी की रणनीति अब कारगर आयाम लेने लगा है। इसका लाभ कुछ हद तक इंडिया गठबंधन को मिल जाए तो ताज्जुब नहीं होगा। बिहार के शिवहर और सीतामढ़ी में टिकट कटने से वैश्य समुदाय में एनडीए के प्रति नाराजगी है। हालांकि इसमें कोई दो राय नहीं है कि अधिकांश वैश्य मतदाता आज भी मोदी का नाम ले रहे हैं, पर नेताओं के नाराजगी का असर भी है और इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। यदि 10% वैश्य वोट खिसक गया तो तिरहुत में एनडीए की मुश्किल बढ़ जाएगी। इसी प्रकार कुर्मी और कुशवाहा वोटर में भी असंतोष से इनकार नहीं किया जा सकता।
कुर्मी समाज विशेषकर एलजेपी के उम्मीदवार के प्रति बहुत रुचि नहीं दिखा रहे हैं। कहा जाता है कि वर्ष 2020 के विधानसभा चुनाव में चिराग पासवान ने एनडीए से हटकर चुनाव लड़ा, विशेष करके जेडीयू के खिलाफ। उन्होंने खुला बगावत किया, जेडीयू को इसका नुकसान हो गया और बिहार की राजनीति में जेडीयू तीसरे नंबर की पार्टी बन गई। कुर्मी समुदाय के प्रबुद्ध मतदाता लोकसभा चुनाव में चिराग पासवान से हिसाब चुकता करने के मूड में हैं। हालाँकि खुलकर कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं है, पर अंदर खाने इस बात की चर्चा जोर पकड़ रही है। चाय पान की दुकान पर खड़े लोगों की बातों को सुने तो आपको इसका अंदाजा आसानी से लग जाएगा। कुशवाहा समाज में भी अंदर खाने असंतोष की चर्चा है। यह असंतोष भी छिटपुट आकार लेने लगा है। हाजीपुर में कुशवाहा समाज का सम्मेलन इसका सबसे बड़ा मिसाल है। समस्तीपुर, उजियारपुर और मोतिहारी में कुशवाहा समाज क्या करेगा, यह बड़ा सवाल है। हालाँकि यह भी सच है कि कुशवाहा समाज के नेता इस असंतोष को पाटने में भी लग चुके हैं। कहते हैं कि समय रहते कुशवाहा वोट के बिखराव को रोका नहीं गया तो इस समाज का उभरता हुआ सितारा यानी बिहार के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और उनकी राजनीतिक कैरियर दांव पर हो सकता है। शिवहर में ब्राह्मण वोटर एनडीए के प्रति मुखर नहीं है। वैशाली में भी ब्राह्मण वोट पर आरजेडी की नजर है। इसी प्रकार सीतामढ़ी में राजपूत वोटर एनडीए के प्रति अभी तक मुखर नहीं हुए हैं। वैशाली और मुजफ्फरपुर में भूमिहार वोट को लेकर के भी असमंजस है। वैशाली में आरजेडी ने भूमिहार समाज के मुन्ना शुक्ला को अपना उम्मीदवार बनाकर बहुत बड़ा खेला कर दिया है। मुजफ्फरपुर और हाजीपुर लोकसभा में भी इसके असर से इनकार नहीं किया जा सकता है। ऐसे में यह सवाल बड़ा होने लगा है कि भूमिहार समाज क्या करेगा। इसी तरह बिहार के निषाद वोट पर वीआईपी के मुकेश सहनी का मजबूत प्रभाव है। मुकेश सहनी इंडिया गठबंधन के साथ हैं। जाहिर है इसका खामियाजा भी बिहार में एनडीए को ही भुगतना पड़ेगा। कुल मिलाकर बिहार की राजनीति में एनडीए का विजय रथ क्या हिचकोला ले रहा है? फिलहाल इस सवाल का मेरे पास कोई जवाब नहीं है। यदि मोदी का मैजिक काम कर गया तो हालात बदलते देर नहीं लगेगा, यह भी एक बड़ा सच है। बिहार में एक और बड़ा फैक्टर काम करने लगा है, वह है स्थानीय सांसद के प्रति असंतोष। दरअसल अधिकतर सांसद पिछले पांच वर्षों में लोगों के बीच सक्रिय नहीं रहे, इससे लोगों में बहुत गुस्सा है। गुस्सा एनडीए के वर्कर में भी है। ऑफ द रिकॉर्ड वैशाली के कई लोगों ने मुझे बताया कि उनकी भी नहीं सुनी जाती है। जाहिर है कार्यकर्ताओं में उत्साह का अभाव है। दूसरी ओर यह भी सच है कि इनमें से अधिकांश लोग आज भी मोदी को ही प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। इस सच से भी इनकार नहीं किया जा सकता। बेशक पीएम मोदी के चुनाव प्रचार का इस पर असर पड़ेगा, पर कितना, यह देखना अभी बाकी है।
कई लोगों ने बताया कि यदि स्थानीय सांसद के प्रति उभरे असंतोष का असर बरकरार रह गया तो बिहार में एनडीए की मुश्किलें बढ़ सकती है। हालाँकि एनडीए समर्थकों को अभी भी मोदी मैजिक का इंतजार है। बात को थोड़ा बदलते हैं। आपको मुंगेरी लाल आयोग याद है? वर्ष 1971 में बिहार सरकार ने मुंगेरी लाल आयोग का गठन किया था। इस आयोग को महँगाई, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी दूर करने के उपाय बताने थे। इससे भी अहम बात यह कि मुंगेरी लाल आयोग को लोकतंत्र बचाने के लिए उपाय देने को भी कहा गया था। इतना ही नहीं, बल्कि मुंगेरी लाल आयोग को बिहार में सामाजिक परिवर्तन के लिए अंतरजातीय विवाह और सामाजिक विभेद यानी जातिवाद को खत्म करने के उपाय पर सुझाव देने थे। मुंगेरी लाल आयोग ने कई सुझाव भी दिए, पर बिहार की राजनीति आज भी जाति के उसी दलदल में फंसी है, बाहर नहीं निकल सकी है। कहते हैं कि जिन लोगों ने सामाजिक एकीकरण का नारा बुलंद किया था उन दिनों जेपी आंदोलन के बाद उनमें से कई बिहार के सत्ता शीर्ष पर रहे। स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर, लालू प्रसाद और नीतीश कुमार इसी जेपी आंदोलन की उपज हैं। बावजूद इसके बिहार की राजनीति से जातिवाद खत्म नहीं हुआ, बल्कि और बढ़ गया। कह सकते हैं कि जाति की राजनीति संगठित तौर पर विभत्स रूप धारण कर चुका है, जड़ पकड़ चुका है। इसमें हमारे रहनुमाओं की बड़ी भूमिका है और इससे इनकार नहीं किया जा सकता। यानी बिहार की राजनीति आज भी जाति की मजबूत दीवारों में कैद होकर सिसकियाँ ले रही है। आज आलम यह हो गया है कि उम्मीदवार चाहे कितना भी खूंखार हो, जाति के नाम पर एक वर्ग का उसको समर्थन मिलता ही है। गठबंधन यानी समीकरण का वोट भी उसके साथ होगा ही होगा। इसके अतिरिक्त थोड़े से और वोट का जुगाड़ करके यदि वह जीत गया तो बाद में उससे सहयोग की उम्मीद करना कितना उचित होगा। इस विषय पर हम दूसरे एपिसोड में विस्तार से बात करेंगे। अब चर्चा के दूसरे पहलू पर आते हैं। कांग्रेस समर्थक कहने लगे हैं कि चुनाव मोदी जी के हाथ से निकल चुका है। ऐसे लोग महँगाई और बेरोजगारी को बड़ा मुद्दा मानते हैं, जबकि एनडीए का पूरा फोकस राष्ट्रवाद और विकास पर केंद्रित है। सवाल उठता है कि कांग्रेस सहित इंडिया गठबंधन के लोग ऐसा क्यों बोलते हैं, ऐसा क्यों मानते हैं? दरअसल इसी वर्ष के फरवरी महीने में फोर्ब्स की एक रिपोर्ट आई थी। इसी रिपोर्ट को आधार बनाकर कांग्रेस बहुत उत्साहित हो रही है। राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण यानी एनएसओ के हवाले से फोर्ब्स ने महँगाई और बेरोजगारी को लेकर एक लेख प्रकाशित किया था। हालाँकि इसमें 2024 के जनवरी से मार्च के बीच शहरी क्षेत्रों में 15 वर्ष और उससे अधिक आयु के लोगों के बेरोजगारी दर में गिरावट की बात कही गई है। बताया गया है कि एक साल पहले इसी समय अवधि में बेरोजगारी का दर 8.2 प्रतिशत था, जो अब घटकर 6.8 प्रतिशत रह गया है।
दरअसल कांग्रेस के उत्साह का कारण बेरोजगारी का घटा हुआ रेट नहीं है, बल्कि कांग्रेस का कहना है कि वर्ष 2013 में बेरोजगारी का यही रेट पाँच दशमलव चार दो प्रतिशत था, जो मोदी कार्यकाल में बढ़कर छह दशमलव आठ प्रतिशत हो गया। कांग्रेस सहित इंडिया गठबंधन गठबंधन के उत्साह का इससे भी बड़ा कारण यह है कि सर्वे में 27 फीसदी लोगों ने माना है कि भारत में बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है, जबकि 23 फीसदी लोग महंगाई को बड़ा मुद्दा मानते हैं। दूसरी ओर विकास और राष्ट्रवाद के साथ मात्र 15 प्रतिशत के खड़ा होने से इंडिया गठबंधन के नेताओं का उत्साह दोगुना हो गया है, क्योंकि इंडिया गठबंधन वाले नेता अक्सर महंगाई और बेरोजगारी का मुद्दा उठा रहे हैं इस लोकसभा चुनाव में। जाहिर है यदि यह मुद्दा लोगों को पसंद आ गया तो इसका लाभ मिलना उनको लाजमी है। अब देखना है कि मतदाताओं के दिलो दिमाग पर कौन सा मुद्दा भारी पड़ता है। यहां एक बात और गौर करने वाली है, दरअसल यह रिपोर्ट फरवरी की है, जबकि भारत में अप्रैल से मतदान शुरू हुआ है। इस बीच कई घटनाओं ने मुद्दों को प्रभावित भी किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वयं एक बड़ा मुद्दा बनकर उभरे हैं। ऐसे में बिहार के मतदाता क्या निर्णय लेंगे, इसके लिए परिणाम का इंतजार करना होगा। इस बीच इन तमाम सवालों और लोगों की चर्चा के बीच यदि आपको संकेत समझ में आ जाए तो कमेंट करके मुझे भी बताइए। आपके जवाब का इंतजार रहेगा। नमस्कार।